So all right guys, well ये English compulsory KAS Mains 2022 का जो आज कंडक्ट हुआ है उसका पेपर हमारे पास पहुंच आया है। ये जो इंग्लिश का कंपलसरी का पेपर होता है, इसके अंदर जो है मैक्सिमम मार्क्स आपको तीन सौ दिए जाते हैं, तीन घंटे का आपका टाइम रहता है। ये वाला पेपर आपका क्वालिफाइंग नेचर का होता है। That means इस वाले पेपर के अंदर आपको सिर्फ 75 मार्क्स सिक्योर करने होते हैं। अगर आप 75 मार्क्स सिक्योर करते हैं तो आपके दूसरे पेपर जो है चेक होते हैं। तो अपने आप में ये वाला जो आपका पेपर है, पहला आपको ऐसे देखने को मिलता है हंड्रेड मार्क्स का, जिसके अंदर 600 वर्ड्स के अराउंड जो है आपको दिए गए चार ऑप्शंस में से किसी एक पे भी आप चूज़ कर सकते हैं। Then आपको प्रिसाइज राइटिंग करनी होती है, ठीक है। आपकी जो नेक्स्ट वाला जो है आपको एक पैराग्राफ दिया जाता है, सॉरी नेक्स्ट जो आपको पैराग्राफ दिया जाता है एंड इसके बेस पे बेस पे नीचे आपको पांच क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो ये वाला आपका जो है एक पैराग्राफ दिया गया है एंड then आपको जहाँ पे जो है नीचे इसके पांच क्वेश्चंस दिए गए हैं, जिस तरह आपका स्कूल्स के अंदर रहता था। उसके बाद आपको आता है प्रिसाइज राइटिंग का। इसके अंदर आपको एक पैराग्राफ दिया जाता है बड़ा सा एंड आपको इसको जो है वन थर्ड करके छोटा करके जो है लिखना होता है। जिस तरह स्कूल्स के अंदर आप प्रिसाइज राइटिंग करते थे, ये वाला पैराग्राफ है जिसको आपको कम करके लिखना होता है। दिन आपको कुछ सेंटेंसेस मिलते हैं एंड दस मार्क्स होते हैं इसके, जिसके अंदर जो है आपको करेक्ट करके लिखना होता है, जो करेक्ट होते हैं उनके साथ नहीं छेड़ना होता। Then आपको फिलअप्स मिलते हैं मिसिंग वर्ड्स के। Then आपको जो है आज यहाँ पे जो है वर्ब्स की वर्ब्स के रिलेटेड फिलअप्स मिलते हैं पाँच मार्क्स के। Then आपको एंटोनिम्स मिलते हैं पाँच मार्क्स के। Then आपको जो है do as directed, जिसमें आप जो है क्लासेस वगैरह जो है ऐड करते हैं या कुछ वर्ड्स वगैरह अकॉर्डिंग टू डायरेक्शंस आपको इनको सॉल्व करना होता है, एक्टिव पैसिव वगैरह, ठीक है, या नरेशंस वगैरह को चेंज करना होता है। दस मार्क्स इसके मिलते हैं। Then आपको जो है सेंटेंसेस बनाने होते हैं कुछ वर्ड्स पे पाँच मार्क्स के लिए। Then आपको अगेन फिलअप्स मिलते हैं, ठीक है। Then आपको जो है जहाँ पे फ्रेजेस मिलते हैं जिनको आपने जो है वो एक सेंटेंसेस बनाने होते हैं। तो ये होता है आपका इंग्लिश कंपलसरी का पेपर, जिसके बेसिस पे जो है आपके दूसरे मेंस के पेपर चेक होते हैं। जब पूरा टोटल किया जाता है मेंस के मार्क्स, तो ये वाले जो तीन सौ इसमें जितने भी आप मार्क्स सिक्योर करेंगे इसको जो है फाइनली काउंट नहीं किया जाता। बट इसके अलावा जो आप दूसरे पेपर्स के अंदर मार्क्स स्कोर करते हैं वो सारे मार्क्स जो हैं आपके काउंट किए जाते हैं। तो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and enjoy.